फ्रेश फ्रेश जूस किसे नहीं पसंद, पर हाँ बनाना उसे थोड़ा मुश्किल लगता है। तो जी सुन लीजिए, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आज हम बनाएँगे ऑरेंज का फ्रेश जूस घर में बहुत ही आसानी से, बिल्कुल दो मिनट में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में हमेशा की तरह आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैंने यहाँ पर दो ऑरेंज लिए हैं, जिसे मैं पहले छील लूँगी। तो मुझे जैसे आसान लगता है मैं वैसे छीलती हूँ। पहले चाकू से थोड़ा सा कट कर लेती हूँ, उसके बाद ये आसानी से इसके छिलके निकल जाते हैं। आपको जैसे इजी लगे हाथ से डायरेक्ट आप वैसे छिलके निकाल लीजिए। तो मेन पहले यहाँ पर हमें इसके छिलके निकाल लेने हैं। बहुत ही आसानी से एकदम घर में मिनटों में आप ये जूस तैयार कर लेंगे ना, फिर आपको यकीन नहीं होगा कि जो हम बाज़ार से जाकर इतना महंगा गिलास खरीद कर पीते हैं उसमें भी क्या मिला रहता है, गारंटी नहीं रहती। वो जूस हम घर में बहुत ही अच्छे से बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों ऑरेंज को मैंने अच्छे से छील लिया, छिलके को निकाल लिया। छिलके को यहाँ पर इसके सारे छिलके को मैं साइड करूँगी और ऑरेंज को पीसेस में अलग कर लूँगी। ये जो भी रेसा इसका है, बड़ा बड़ा रेसा, उसको मैं अलग कर लूँगी। सारे ऑरेंज को पीसेस में यहाँ रखने वाली हूँ मैं। अगर आपके ऑरेंज में थोड़ा बीज ज़्यादा है तो बीज को भी चाहें तो आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर बीज बहुत ही कम था तो मैंने नहीं निकाला है। और यहाँ पर मैं एक और ऑरेंज ले लिया मैंने, मतलब पहले दो लिया था, एक और यहाँ ले लिया, तो टोटल मैं यहाँ पर तीन ऑरेंज का जूस बना रही हूँ। उसे भी छील कर उसके रेसे को मैंने निकाल लिया और पीसेस में कर लिया। अब इसे एक मिक्सर जार में डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार लिया, उसमें एक एक करके सारे पीस को डाल दिया। आप किस क्वांटिटी में बना रहे हैं, अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो दो से तीन बार में डालकर ग्राइंड करिएगा। मैंने एक बार में सारा डाल दिया है। अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो आपको मैं ग्राइंड करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर ये ऑरेंज सारा अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब यहाँ पर एक कटोरे में मैंने जूस स्टेनर रखा है, आप कोई भी छन्नी ले लीजिए, उसमें ये सारा जूस डाल देंगे। तो यहाँ पर ना मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलाया है, ना पानी एक्स्ट्रा डाला ना चीनी, कुछ भी नहीं डालना आपको। सिर्फ ऑरेंज के पीसेस को ग्राइंड करना है और यहाँ पर छन्नी से उसे छान लेना है। इतना बढ़िया टेस्टी जूस हमारा घर में तैयार हो जाता है ना कि क्या कहना। तो ये देखिए मैंने सारा छान लिया है जैसे। तो यहाँ पर ना ऑरेंज को मैंने डायरेक्ट फ्रिज से निकाल कर ये जूस तैयार किया है, तो ऑलरेडी ये बहुत ठंडा है। आप चाहें तो इसमें बर्फ़ भी डाल सकते हैं, तो जिससे बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाएगा। और ये देखिए कितना यम्मी जूस हमारा बनकर तैयार है। तो आज की फ्रेश जूस की रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी भी किसी नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे।